हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूँ कि आप अच्छे होंगे। I am Naveen, welcome to my YouTube channel basic maths on tips. और इस वीडियो में मैं करने वाला हूँ एक Cubic Equation जिसमें कि हमें दिया है x की क्यूब माइनस ट्रिपल थ्री की क्यूब इक्वल है ट्रिपल फोर की क्यूब प्लस ट्रिपल फाइव की क्यूब के, और हमें निकालना है x किसके इक्वल है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले यहाँ पर जो मुझे दिया है माइनस ट्रिपल थ्री की क्यूब, इसको मैं राइट हैंड साइड में शिफ्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर ये माइनस का है, उधर जाकर ये प्लस का हो जाएगा। तो इसको मैं लिख लेता हूँ x की cube is equal to triple four की क्यूब प्लस ट्रिपल फाइव की क्यूब, और ये यहाँ आ गया प्लस ट्रिपल थ्री की क्यूब। अब देखिए, हम इसको फैक्टराइज कर, करें तो हम इस तरह से लिख सकते हैं इसको ट्रिपल वन इंटू में फोर इस पूरे की क्यूब। उसी तरह से हम इसको लिख सकते हैं ट्रिपल वन इंटू में फाइव इसकी होल क्यूब। उसी तरह से इसको लिख सकते हैं ट्रिपल वन इंटू में थ्री पूरे की होल क्यूब, और यहाँ पर हमारा x cube as it is है। ठीक है, अब देखिए एक लॉ होता है, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर मैं लिख देता हूँ उसको कि अगर x इंटू में y इन दोनों की पावर m हो तो हम इसको लिख सकते हैं x की पावर m मल्टीप्लाई y की पावर m। तो यहाँ पर देखिए ये इस फॉर्म में लिखा हुआ है, तो मैं इसको इस फॉर्म में डाल दूंगा। तो यहाँ पर मैं इसको इस तरह से लिख सकता हूँ कि ट्रिपल वन की क्यूब फोर की क्यूब। उसी तरीके से यहाँ पर भी मैं यही रूल अप्लाई करूँगा, ट्रिपल वन की क्यूब फाइव की क्यूब। उसी तरह से यहाँ पर भी ट्रिपल वन की क्यूब मल्टीप्लाई थ्री की क्यूब। अब अगर हम पूरे इसमें देखें तो हम ये देखते हैं कि ट्रिपल वन की क्यूब जो है वो सब में हमें कॉमन मिल रहा है। तो जो चीज़ हमें कॉमन मिल रही है वो हम कॉमन ले लेते हैं यहाँ पर। तो यहाँ इसको लिख लेते हैं हम इस तरह से कि ट्रिपल वन की क्यूब सब में कॉमन है। देखिए, तो मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ, ये सब में कॉमन, ये मल्टीप्लाई का साइन है यहाँ पर। ठीक है, अब ये आ गया कॉमन, तो यहाँ पर बचा फोर की क्यूब प्लस इधर से बचा फाइव की क्यूब प्लस इधर से बचा थ्री की क्यूब। अब हम इसको आगे सॉल्व करेंगे। यहाँ पर है x की क्यूब, ट्रिपल वन की क्यूब मल्टीप्लाई, अब यहाँ फोर की क्यूब का मतलब हो गया four into four into four, तो ये इस तरह से हो जाता है सिक्सटी फोर। यहाँ पर five into five into five हो गया वन ट्वेंटी फाइव। उसी तरह से three into three into three यहाँ पर हो गया ट्वेंटी सेवन।
अब देखिए यहाँ पर ट्रिपल वन की क्यूब एज it is लिख रहा हूँ, यहाँ पर प्लस कर लेते हैं इन सबको। तो जब हम इसको प्लस करेंगे तो हमारा आ जाता है 216। अब 216 को मैं इस तरह से लिखूंगा कि उसकी पावर जो है ना वो 3 बन जाए, ठीक है। तो इसके लिए मुझे क्या करना होगा, इसको फैक्टराइज करना होगा। तो मैं यहाँ पर आपको फैक्टराइज करके दिखा देता हूँ इसको कि यहाँ 216 है, तो यहाँ टू वन जा टू, जीरो टू एट जा सिक्सटीन, फिर यह टू से जा रहा है टू फाइव जा टू फोर जा, फिर ये टू से जा रहा है टू टू जा और टू सेवन जा, फिर थ्री से जा रहा है थ्री नाइन जा, फिर ये जा रहा है थ्री थ्री जा थ्री वन जा। तो इस तरह से अगर हम देखें तो यहाँ पर ये है टू की क्यूब और यहाँ पर है ये थ्री की क्यूब। तो टू थ्री जा सिक्स, इन दोनों की क्यूब लगाएं तो सिक्स की क्यूब बन जाता है। तो हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं कि ट्रिपल वन की क्यूब इंटू में सिक्स की क्यूब। देखिए ये कैसे बना है सिक्स की क्यूब, यहाँ पर टू की क्यूब है और यहाँ पर है थ्री की क्यूब। तो यहाँ पर टू मल्टीप्लाई थ्री इन दोनों की होल क्यूब, ठीक है। तो टू थ्री जा सिक्स, सिक्स की क्यूब, इस तरह से ये बना है यहाँ पर। तो मैंने लिख लिया इसको यहाँ। अब देखिए सेम टू सेम, अब ये इस फॉर्म में है हमारे पास x की पावर m मल्टीप्लाई y की पावर m। तो हम क्या करेंगे, इस तरह से लिख सकते हैं इसको। तो मैं इसको लिख लेता हूँ ट्रिपल वन इंटू में सिक्स, इसकी पावर थ्री, होल पावर थ्री हो गया इस तरह से। अब यहाँ पर अगर हम मल्टीप्लाई कर ले इसको तो हमारे पास बनेगा यहाँ x की cube is equal to six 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 इसकी क्यूब। देखिए अगर हम यहाँ देखें तो इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं x की होल क्यूब और यहाँ पर ट्रिपल सिक्स की होल क्यूब है, तो इस क्यूब से ये क्यूब जो है वो कैंसिल हो जाता है। तो इस तरह से x की वैल्यू जो बन जाती है वो बन जाती है 666, जो कि इसका राइट आंसर होगा x का। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नए क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।